हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? आज एक अनाउंसमेंट income tax के लिए। तो काफी बच्चे ना परेशान हो रहे हैं। मेरा ये मानना है सर, परेशानी की वजह जानिए और क्यों। बहुत बच्चे परेशान हैं और शायद गलत अजम्पशन। सबसे पहले बच्चों का मेरे पास जो क्वेश्चंस पूछा जाता है, कुछ क्वेश्चंस आता है, सर क्या हम इन चैप्टर को करके पास हो जाएंगे, पहला। और उसके बाद फिर बच्चों का क्वेश्चन आता है हमें कितने चैप्टर करने हैं, दूसरा। तीसरा, सर आप आ, मतलब के कितने और पार्ट रह गए हैं इस चैप्टर के। तो इस तरीके से ना बहुत भरमार यूट्यूब पे कमेंट आ रहे हैं income tax के। मैं बड़ी बेसिक सी बात बताना चाहता हूं आपको। देखिए चैप्टर क्या करके पास होंगे। देखिए सिलेबस का मतलब क्या होता है कि सिलेबस में से एग्जामिनर कुछ भी पूछ सकता है। तो पहली बात तो मेरे हिसाब से आपके पास टाइम है, आपको पूरा सिलेबस करके जाना चाहिए। सेलेक्टिव मत करिए। इस तरीके प्रोबेबिलिटी की कर रहे हो आप, प्रोबेबिलिटी का मतलब इतने होंगे तो आ भी सकता है और नहीं भी आ सकता। फिक्स कुछ भी परमानेंट नहीं है सर, लाइफ भी परमानेंट नहीं है, तो क्वेश्चन कैसे हो सकता है परमानेंट। तो आपको डिटेल यूट्यूब पे वीडियो मिल रही है। इसके बाद काफी सारे बच्चों का कहना है कि सर आप पीजीबीपी जल्दी से करवा दो, डिडक्शन जल्दी से करा दो और दूसरे और अदर कंटेंट करा दो। तो मैं आप सभी बच्चों को कहूंगा कि देखो एक फ्लो में चल रहे हैं हम, अभी सीजी चल रहा है और आप सभी को पता होगा कल income tax का एग्जाम है, income tax कह रहा हूं सॉरी, एफएम का। जितने एफएम के बच्चे हैं उनके डाउट लिए जा रहे हैं सर, उनके वीडियो भी कन्वर्ट हो रहे हैं। मैंने आपको एक नंबर दिया था कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में कस्टमर केयर नंबर, तो सर वो सेल्स टीम का नंबर था। मैंने कहा था कि जिन बच्चों को लगता है कि सर फाइनेंशियली मतलब कि नहीं पे आउट कर पा रहे लेकिन यूट्यूब पे पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, तो वो वहां से डिस्काउंट कूपन ले लें। लेकिन आप डाउट जो पूछ रहे हो तो वो टेक्निकल नहीं है जो कि आपको डाउट बताएंगे। डाउट तो मैं ही बता सकता हूं ना, और कोई तो दूसरे पर्सन को मैं रखता नहीं डाउट बताने के लिए। और फिर मेरी क्लासेस भी पूरे दिन रहती है, जैसे जैसे मौका मिलता है, टाइम मिलता है, मैं आपके कमेंट जरूर पढ़ता हूँ। फोन के अंदर मैंने रख रखा है, फोन के अंदर मैं कमेंट पढ़ लेता हूँ। उसके बाद जो बच्चे कोर्स के होते हैं उनके भी डाउट लेने होते हैं। एक बैचेस नहीं, काफी बैचेस है, तो थोड़ी बहुत मेरे टाइम की थोड़ी सी कमी है, उसके लिए सॉरी कहूंगा। सर सिलेबस कब तक अपडेट पूरा डल जाएगा? सिलेबस में सीक्वेंसली देखिए लगातार डाल रहा हूं। जिस दिन मैं वीडियो ना डालू ना, उस दिन आप जरूर बोल दीजिएगा सर आपने वीडियो नहीं डाला है। अगर किसी दिन मिस हो जाता तो मैं कोशिश करता हूं कि दो से तीन वीडियो डलवाऊं। हाँ, मैं ये जरूर कहूंगा कि मैं वीडियो जो एक डाल रहा हूं थोड़ा स्पीड में इंक्रीज कर दूंगा। लेकिन सर कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर ये सारी वीडियो जितने चैप्टर आपने डाल दिए अगर इतना कर ले पास हो जाए, तो मैं नहीं कहूंगा कि इतना करने पे पास हो जाएंगे कि नहीं होंगे। सच्चाई ज्यादा जानना जरूरी है, पूरे चैप्टर करके जाइए। हाँ, एग्जाम से पहले मैं पूरा सिलेबस जरूर धीरे धीरे करके अपलोड कर दूंगा, लेकिन जैसे आप कहेंगे कि सर पहले ये वाला करवा दीजिए, ये वाला करवा दीजिए, ये वाला करवा दीजिए, तो वो चीजें कई बार ना पॉसिबल हो नहीं पाती क्योंकि इतनी बड़ी टीम है नहीं मेरे पास। एक ही सिस्टम है, उसी में कन्वर्ट होता है, तो कन्वर्ट होने में जो थोड़ा बहुत वीडियो एडिटिंग का काम करते होंगे ना, तो उनको पता है कि आई फाइव सिस्टम में एक घंटे की वीडियो कन्वर्ट करने में कितना टाइम लगता है। वो जानते हैं, ये जो है ना ये प्रॉब्लम वो जानते होंगे, तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है और मुझे सभी क्लास को मैनेज करके चलना पड़ता है। देखो आप income tax के भी सारे बच्चे मेरे ही हैं, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के भी मेरे हैं, कॉर्पोरेट अकाउंट के भी मेरे ही हैं, जितने ही बच्चे हैं सभी सभी को उम्मीद है। अगर मैं सिर्फ income tax की ही सारी वीडियो डेली कन्वर्ट पे लगा दूं तो उससे होगा क्या कि बाकी एफएम वाले बच्चे नाराज हो जाएंगे। अगर मैं फाइनेंशियल मैनेजमेंट ही सारा कन्वर्ट कर दूं तो income tax वाले बच्चे नाराज हो जाएंगे, कॉर्पोरेट अकाउंट या फाइनेंशियल अकाउंट वाले बच्चे नाराज हो जाएंगे। तो मैं आपसे बस इतना ही कहना चाहता हूं, सिलेबस डलेगा और प्रॉपर तरीके से जल्दी जल्दी डालेंगे। कैपिटल गेन के अंदर एक दिक्कत आ गई थी, थर्ड पार्ट काफी बच्चों ने कमेंट किया, डेफिनेटली डल जाएगा। तो जो मैंने आपको नंबर दिया था, ये नंबर बेसिकली था कि अगर किसी को सब्सक्राइब करना है, फाइनेंशियली वीक है, तो वो वहां पे बाय कर सकते हैं उस नंबर पे जो कमेंट में गिवन है। बाकी मेहनत करिए, देखिए मैं आपकी जितनी हो सकता है उतनी हेल्प करूंगा, क्योंकि 26 को भी पेपर है, फिर 28 को भी पेपर है। एक तो जो पेपर डीयू का एक दिन हो जाता ना, तो मेरे लिए भी इजीएस्ट होता और मैं आपको बेटर कंटेंट डिलीवर कर पाता और ज़्यादा बेहतर तरीके से आपको कन्वीनियंस होता मेरे लिए। सर डीयू का है एक 26 को है, पहले 26 वाले बच्चों को मैं निपटा रहा हूँ, फिर 28 को आएगा तो 28 को भी ऑब्वियस से डाउट आएगा, फिर उसको करना होगा, फिर 7 तारीख को आएगा। मतलब एक ही पेपर को मुझे कई बार करके सॉल्व करके और कई बार तरीके से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताना पड़ता है। हाँ, बीइंग स्टूडेंट कई बार जैसे मैं 26 को बता रहा हूं तो 28 वाला सुनने को तैयार नहीं है कि भैया क्या बता रहे हैं, हम 28 को पूछ लेंगे, या 28 तारीख को बता रहा हूं तो 7 तारीख वाले बच्चे सोचते हैं अभी तो दूर है एग्जाम। तो तो मैं डेली बेसिस पे स्ट्रेटेजी कैसे पढ़ना है ये, बाकी सिलेबस पूरा करके जाइए, आप आधे सिलेबस में नहीं कर पाएंगे, दो से तीन क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे। टैक्स के अंदर जो होता है, मैं सिंपली बताऊं, तो जो मार्किंग है, क्वेश्चन सही तो पूरे मार्क्स, क्वेश्चन गलत कोई स्टेप मार्किंग नहीं है सर, तो वो चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। कौन कौन से चैप्टर इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से आएंगे, मैंने वो सारी चीज़ें डाल दी हैं। तो बस इस वीडियो में मुझे आपको यही रिक्वेस्ट करना था कि प्लीज़ आप टेंशन मत लीजिए, आपकी क्लासेस चल रही हैं, डेली बेसिस पे मैं अपलोड कर रहा हूं, और अपलोड करने के बाद फिर देखिए कंटेंट सारा डिलीवर करने में थोड़ा सा टाइम लग रहा है, हाँ, लेकिन मैं ये कहूँगा कि जो एक क्लास मैं सीजी की डाल रहा हूँ, मैं कोशिश करूँगा कि दो क्लासेस डालना चालू करूँ। कल पेपर एक खत्म होगा तो थोड़ा टाइम मिलेगा तो मैं उसको भी डालना चालू करूँगा। बाकी जो बच्चे को जो भी अगर दिक्कत होती है ना, चाहे पेड कोर्स में हो तो डेफिनेटली, और दूसरी बात देखो ना, पेड कोर्स वालों के लिए मैंने पाँच से सात का रिजर्व कर दिया टाइम, जो पेड कोर्स है, क्योंकि वो भी जान खा रहे हैं सर हमने तो आप यूट्यूब के बच्चों को देख रहे हो, हमारा भी कुछ सोच लो, आप वहाँ पे भी वीडियो डाल रहे हो। तो मैंने कहा यार बात तो सही कह रहे हैं, लेकिन दोनों को देखना है, तो उनको भी मैंने टाइम दिया अलग से निकाल के। अभी भी देखो रात के शायद दस बजने वाले हैं, आप देख रहे होगे टाइम तो दिख ही रहा होगा, दस बजे का मैंने डाउट सेशन रखा हुआ है, जो बच्चे income tax के हैं, अब उनके मैं डाउट लूंगा जाके। फिर करीब बारह बज जाते हैं मुझे, बारह बज जाता है, फिर मुझे कल के कंटेंट पे काम करना होता है। मतलब क्या टॉपिक वैसे तो करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, बस कोशिश ये रहती है कि आपको बेस्ट से बेस्ट और सिंप्लिसिटी में दिया जाए, तो उस पर भी करना है। फिर अर्ली मॉर्निंग क्लासेस होती है, तो थोड़ा सा मेरा शेड्यूल बिजी रहता है, तो उसके लिए आपको अगर डिले रिप्लाई जा रहा है तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। जिनको बहुत जल्दी करना है, एग्रेसिवली करना है, तो मैंने बता दिया कि भैया आप पेड कोर्स के अंदर आके फटाफट से ख़त्म कर सकते हैं। जिनको लगता है कि भैया हम पेड कोर्स नहीं ले सकते, जिसका फाइनेंशियल प्रॉब्लम है बताइए, और आप कोर्स आपका एनरोल कराने की जिम्मेदारी मेरी है। अब जो बच्चे सोच रहे हैं कि सिर्फ दो चार चैप्टर हमारे लिए बहुत है, तो यूट्यूब पे मैं ऐसा नहीं कह रहा कि सर इसका मतलब ये नहीं, यूट्यूब यूट्यूब पे मैं पूरा डालूंगा, चाहे एट एनी कॉस्ट मैं डालूंगा, लेकिन कितनी फ्रिक्वेंटली, एग्जाम से पहले तक मैं बोलता हूं कि मैं सारा कुछ डालूंगा यूट्यूब पे, चाहे कैसे भी मुझे करना पड़े, लेकिन किस हिसाब से वो मुझे एक हायरार्की के हिसाब से चलना पड़ेगा। तो बस एक थोड़ी सी मेरे को यही आपसे बात करनी थी, और होपफुली आप मुझे समझोगे थोड़ा थोड़ा सा कि हाँ जेन्युइन प्रॉब्लम है। तो फिर ठीक है सर, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Thank you so much, take care, good night, bye bye.